खुद्रत हर किसी पर महरबान नहीं होती, किसी को बे इंतिहां देती है तो किसी की जोली में कुछ नहीं डालती, किसी को बहुत ज्यादा मोटा तो किसी को बहुत दुबला कर देती है, किसी को बहुत गोरा तो किसी को बहुत काला, वैसे खुद्रत की बनाई हर चीज खुद महरबानी नहीं हुई और यहीं उनकी पहचान भी बन गया है आज इस वीडियो में हम ऐसे ही जानवरों के बारे में बात करने बाले हैं तो चलिए वीडियो की शुरू आत करते हैं नंबर टैन नेग्ड मोल रेट नेग्ड मोल रेट्स अफरिका माधवीप के पूरवी हिस्से में पाय जाता है इन चुहों को इथियोपिया, केनिया, सोमालिया में बहुत आयत में देखा जा सकता है 10 सेंटिमीटर तक छोटे इस कदवाले चुहे को बड़ी-बड़ी कॉलोनियों में रहता देखा गया है इनकी बॉडी पे बाल नहीं होते, जिसके कारण ये देखने में अच्छे नहीं लगते 9. ब्लॉब फिश ब्लॉब फिश दक्षिन पूर भी आस्ट्रेलिया और तंजानिया के तट के पास 600 से 1200 मीटर की गहराई में पाई जाती है जहां वातावरंड का दबाव समुदर तल से कई दरजन गुना ज्यादा होता है इसका जेलेटिन जैसा शरीर पानी से थोड़ा ही गाड़ा होता है ये अपना जीवन गहराईयों में हिचकोले मारते हुए बता देते है 8. मॉंग फिश मॉंग फिश गहरे पानी में रहती है एट्लांटिक समुदर के किनारे पाई जाती है ये तेरने की वज़ा से पंको का इस्तेमाल समुदरी तल पर चरलने के लिए करती है और जो मिलता है उसे खा लेती है 7. हाईना लकडबगगा बड़े आकार की कुत्ते की तरह दिखने वाला एक मांसाहरी जानवर है जब लकडबगगा हसता है तो उसकी हसी का मतलब होता है उसे शिकार मिल गया है धर्ती पर पिछले धाई करोड साल से रह रहे है ये जीव शिकार का एक भी कत्रा बरबाद नहीं करते हैं हड़ी से लेकर खुर तक सब खा जाते हैं 6. वार्थ हॉग इनको अफरीका का सूर भी कहा जाता है मस्व से ढके चप्टे सिर वाले चार नुकीले दात विराल बाल देखकर ऐसा लगता है मानो कुदरत इनसे कुछ खासा ही नाराज थी 5. आय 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 मेड़ागासकर का एक दुरलब जीव है ये दुनिया में सबसे बड़े निशाचर प्राइमेट में से एक है आय आय के बीच में एक अलग से उंगली होती है जो की लंबी और पतली होती है और दिखने में लगबग कंकाल की तरह होती है 4. माटा माटा टर्टल माटा माटा टर्टल मीठे पानी का कचुवा है जो दक्षिन अमेरिका की नदियों और दलदली इलाकों में रहता है इसलिए आप इन्हें नमकीनी तटो पर नहीं पाएंगे लेकिन आप इन्हें लगबग हर जगा फैला हुआ पाएंगे ये गचुए भूरे, काले और गहरे हरे रंके भी होते है 3. फ्रूट फ्लाइज फ्रूट फ्लाइज छोटी मक्षिया होती है ये हलके पीले से लाल भूरे रंकी भी होती है लाल आखो वाली होती है ये मक्षिया ये दुनिया भर में पाई जाती है ये fruits नहीं खाती लेकिन दिखने में ये चमकीली होती हैं और बहुत ही बेहुदार दिखाई देती है गिद एक विशाल मांसाहरी पक्षी है जो अपनी मुर्दा खोरी और गंदगी खाने की प्रवत्ती के लिए जाना जाता है फूट चेन को बनाये रखने के लिए इस पक्षी का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है क्योंकि ये गंदगी खाकर कई प्रकार की विमारियों को फैलने से रोकता है अब बात करते हैं हमारे लिस्ट के नंबर वन एनिमल की बैड लिंग्टन टेरियर एक छोटी नसल का कुत्ता है जिसका नाम नौर्थ इस्ट इंग्लेंड और नौर्थन लेंड के खनन शहर बैड लिंग्टन के नाम पर रखा गया है इसका पतला सा सर और शरीर होता है यह दिखने में अजीब सा रखता है और इसके शरीर पर छोटे छोटे फर होते हैं तो यह थे कुछ अगली एनिमल्स जो अपने शरीर और शकल के लिए जाने जाते हैं आपकी क्याराय है इनके बारे में वो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं आज की वीडियो के लिए बस इतना ही धन्यवाद